नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का। आज के इस लेक्चर में हम लोग बात करेंगे उत्तर प्रदेश पीसीएस प्रारंभिक परीक्षा 2020 के बारे में। किस तरह से जो अब बचे हुए समय है, क्योंकि अब आपके सामने जो है लक्ष्य निर्धारित हो चुका है, 11 अक्टूबर 2020 को आयोग द्वारा परीक्षा कराने का निर्णय लिया गया है, नए कैलेंडर में इसका जिक्र कर दिया गया है। तो अब ये पूरी तरह से फाइनल है कि 11 अक्टूबर को आपका एग्ज़ाम होगा और 11 अक्टूबर को होगा तो अगर देखा जाए तो आपके पास लगभग लगभग तीन महीने और 21 दिन, जिसको हम अगर हफ्तों में काउंट करें तो कुल आपके पास 15 हफ्ते का समय बचा है। अब ये 15 हफ्ते इस एग्ज़ाम के लिए किस तरह से यूटिलाइज़ किए जाएं कि प्री हमारा जो है बहुत अच्छी तरह से निकल जाए और पूरी उम्मीद आप कर सकें कि प्री एग्ज़ाम आप क्वालिफाई कर सकें। यहाँ पर एक बात आप लोग अच्छे तरह जानते हैं कि इस बार जो है पोस्टें बहुत ही कम हैं और कंपटीशन जो है बहुत ही अधिक है। पैटर्न भी बदला है। पिछले साल के अगर आपने पेपर देखे होंगे, खासकर लास्ट ईयर का पेपर, तो उससे भी आपको अंदाज़ लगा होगा कि अब जो है आपको पढ़ने का तरीका जो है थोड़ा सा बदलना होगा और निश्चित रूप से आप बदल के चल ही रहे होंगे, क्योंकि एग्ज़ामिनर का जो है मूड बदल चुका है। अब प्रश्नों के पूछने का तरीका, थोड़े से एनालिटिकल क्वेश्चन आ रहे हैं और थोड़े से ज़्यादा डिफ़िकल्ट, जो वास्तव में पीसीएस का लेवल होना चाहिए उस तरह के आप प्रश्न पूछे जा रहे हैं और उम्मीद यही है कि ये जो है आगे कंटिन्यू रहेगा। तो इस वीडियो में हम लोग सी सैट की तैयारी कैसे करें, पीसीएस प्री की तैयारी में क्या-क्या चीज़ें, कैसे हम जो है किन सेगमेंट्स पे ज़्यादा फोकस करें, इन सबको डिस्कस करेंगे। इसलिए पूरे समय आपको हमारे साथ बने रहना है और इस वीडियो को आप पूरी लेंथ तक देखेंगे तभी जो है आपको काफ़ी सारी चीज़ें जो है पता चलेंगी। वीडियो स्टार्ट करने से पहले बस आपका दो मिनट समय लेना चाहूँगा। उत्तर प्रदेश पीसीएस परीक्षा के लिए हमने क्रैश कोर्स लॉन्च किया था, जिसकी सूचना आप सभी को मिली थी। इस क्रैश कोर्स में 25 कुल टेस्ट हैं। कुल 25 टेस्ट के माध्यम से हम पूरे सिलेबस को कवर कर रहे हैं और ये टेस्ट जो है ऑनलाइन आप दे सकते हैं। साथ में ही जो है आप क्या करेंगे कि इसकी जो आप सॉल्ड PDF है वो प्राप्त करेंगे और वो सॉल्ड PDF केवल क्वेश्चन आंसर की नहीं है, उसमें हर प्रश्न की समुचित व्याख्या लिखी हुई है, उसमें नोट्स दिया हुआ है हर प्रश्न के व्याख्या में, जिससे कि आप उस क्वेश्चन के बारे में सब कुछ जाने ही, साथ में वो क्वेश्चन जिस टॉपिक से रिलेटेड है उसके बारे में भी जो इम्पोर्टेंट नोट्स आपको प्राप्त हो चुके हैं, अच्छा कंटेंट मिल सके। और ऐसा कंटेंट जो कई सारे प्रमाणिक स्रोतों से इकट्ठा करके वहाँ पर दिया जा रहा है, जिससे आपको जो है किसी एक चीज़ को पढ़ने के लिए बहुत सारी किताबों को ना पलटना पड़े। तो ये अपने आप में एक जो है समग्र टेस्ट सीरीज है। अगर आप देखें तो अगर उत्तर प्रदेश पीसीएस प्री की हम बात करते हैं तो उसके लिए जो है ये टेस्ट सीरीज सफिशियंट है और ख़ासकर इस समय जब आप जो है रिवीजन मोड में अब आ गए हैं, आपके पास चार महीने से कम का समय है, इसलिए आपको ज़रूरत है अच्छे से अच्छी तरीके से रिवीजन करना, साथ में जो है प्रैक्टिस करना, क्योंकि प्रैक्टिस सबसे इम्पॉर्टेंट है। आप अगर एग्ज़ाम में एग्ज़ाम हॉल की तरह बैठकर और वहाँ के प्रेशर को महसूस करते हुए अगर आप प्रैक्टिस नहीं कर रहे हैं, क्योंकि आपको निगेटिव मार्किंग से भी जूझना है, तो आप जो है ज़्यादा पढ़कर भी जो है अच्छे से जो है वहाँ पर एग्ज़ाम नहीं दे पाएंगे। क्योंकि कई सारे स्टूडेंट्स की यही समस्या है कि वो जब भी एग्ज़ाम हॉल में जाते हैं तो वहाँ पर जो है टाइम मैनेजमेंट ना होने के कारण जो है वो काफ़ी सारे क्वेश्चंस छोड़ आते हैं या हड़बड़ी में गलत कराते हैं। तो इस लक्ष्य को ध्यान में रखते हुए टेस्ट सीरीज डिजाइन की गई है। सबसे पहले आप जो है हमारा जो Demo Test है इसको डाउनलोड कीजिए। Demo Test की PDF का लिंक इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में और पिन कमेंट में भी सबसे ऊपर आपको मिल जाएगा। तो जब आप PDF को डाउनलोड कर लेंगे तो आपको पूरा डिस्क्रिप्शन सहित सॉल्व जो है एक पूरा डेढ़ सौ क्वेश्चन का जिस तरह से पैटर्न है लोक सेवा आयोग का पीसीएस परीक्षा के लिए, सेम उसी पैटर्न पर उसी तरह के क्वेश्चंस आपको पूरे कंटेंट और पूरी व्याख्या के साथ में मिलेंगे। वो आप पढ़ लीजिए, उसके बाद आप निर्णय लीजिए कि आप टेस्ट सीरीज टेस्ट प्रोग्राम से जुड़ना चाहते हैं या नहीं। इसमें है क्या, कुल पंद्रह जो है सब्जेक्ट वाइज टेस्ट है, जिसको आप इंडिविजुअल टेस्ट भी कह सकते हैं। अब ये इंडिविजुअल टेस्ट किस तरह से हैं, जैसे कि इंडियन पॉलिटी और कॉन्स्टिट्यूशन के जो है एक टेस्ट, उसके बाद जो है इसका दूसरा टेस्ट, यानी हमको पॉलिटी और कॉन्स्टिट्यूशन वाला जो पोर्शन है हमको लगा कि इस पे दो इंडिविजुअल टेस्ट होने चाहिए क्योंकि इसका जो वेटेज है उसी प्रकार का है, तो दो टेस्ट यहाँ पर दिए गए हैं। इसी प्रकार से ज्योग्राफी एक बड़ा सब्जेक्ट है, अभी आपको आगे मैं जो है ब्रेकअप दिखाऊंगा जो है ईयर वाइज, उसमें आप समझ पाएंगे। इसी प्रकार जो है जनरल साइंस के जो है दो, इन्वायरमेंट इकोलॉजी, मॉडर्न हिस्ट्री का जो है बिल्कुल सेपरेट, क्योंकि नेशनल मूवमेंट जो है पीसीएस में जो है बिल्कुल अलग से और ज़्यादा अच्छे से पूछा जाता है, यूपी स्पेशल और सेंसस का, तो इस तरह से कुल जो है, और इसमें पांच जो है करंट अफेयर्स के टेस्ट, तो इस तरह से पंद्रह इंडिविजुअल टेस्ट हो गए और दस जो है हमारे फुल सिलेबस पर बेस्ड टेस्ट हो गए। तो ये हमारे जो है कुल टेस्ट हैं जिसकी जो है पूरी व्याख्या सहित हल PDF ऑनलाइन टेस्ट के बाद आप डाउनलोड कर सकते हैं या ऑनलाइन टेस्ट ना भी देना चाहें तो आप पहले ही PDF डाउनलोड करके पढ़ सकते हैं। इसमें कुछ विशेषताएं भी हैं। सबसे बड़ी विशेषता है कि हमने क्वेश्चंस को बाइलिंगुअल रखा, क्योंकि आप लोग की जो है बहुत ज़्यादा डिमांड रहती है, तो हिंदी और इंग्लिश दोनों में ही प्रश्न डिस्प्ले होंगे और वो भी ये भी नहीं कि अलग-अलग डिस्प्ले होंगे, एक के नीचे एक, एक साथ ही जो है हिंदी भी आपको दिखेगा, इंग्लिश भी दिखेगा। लेकिन जो व्याख्यात्मक हल वाली PDF आपको मिलेगी, सॉल्व PDF, उसमें जो डिस्क्रिप्शन होगा वो केवल हिंदी में होगा। इस चीज़ को ध्यान रखिएगा टेस्ट को लेने से पहले। और ये जो टेस्ट है ये आप ऑनलाइन हमारे ऐप पर या वेबसाइट किसी पर भी दे सकते हैं। साथ में जो है माइनस मार्किंग जिस प्रकार पॉइंट थ्री थ्री परसेंट की, उसी तरह से माइनस मार्किंग का भी पता चल जाएगा आपको। और जितने लोगों ने टेस्ट दिया उसमें आपकी रैंक क्या आ रही, ये सब चीज़ें भी आप जान सकते हैं। तो इसके लिए सिंपली आपको UP PCS लिखकर या JOIN PCS 2020 लिखकर जो है हमारे नंबर 9506742546 पर भेज देना है। अगर आप कुछ और जानना चाहते हैं इसके बारे में तो आप सीधे सीधे इस नंबर पर कॉल भी कर सकते हैं। अगर आपको PDF ना मिल रही हो, जो फ्री डेमो टेस्ट की PDF है, तो आप उसके लिए भी जो है यहाँ पर कॉल करके लिंक जो है मांग सकते हैं। तो चलिए आगे बढ़ते हैं, अपने मेन कंटेंट की अब हम बात करते हैं। ये आपके सामने जो है एक स्टैटिकल डाटा खुला हुआ है 2012 से लेके 2019 तक का जितने भी UPPCS के प्रीलिम्स एग्जाम हुए हैं उनमें क्वेश्चंस किस प्रकार से आए हैं, उनका क्या ब्रेकअप रहा है सब्जेक्ट वाइज, पहले हम इसको समझेंगे। तो 2012 से इसलिए कंपैरिजन किया जा रहा है क्योंकि 2012 में पैटर्न बदला था, सी सैट इंट्रोड्यूस हुआ था, तो वहाँ से थोड़ा सा जो है जो प्री का पैटर्न है उसमें जीएस में भी जो है कुछ नयापन हमको देखने को मिला। तो सबसे पहले सब्जेक्ट्स की अगर हम बात करें तो सबसे पहले हमारा है भारतीय इतिहास और संस्कृति। इसमें क्या है, एंशिएंट हिस्ट्री और मेडिवल हिस्ट्री, साथ में कल्चर, तो तीनों को मिला के आप देख सकते हैं। तो 2019 का जो लेटेस्ट प्री है उसको हमने लास्ट में लिखा, इसमें 12 क्वेश्चन पूछे गए थे और ये फ्लक्चुएट करता रहता है, 14, 11, 8 इस तरह से लगातार जो है। तो ऑन एन एवरेज आप देख सकते हैं कि 11 से 12 क्वेश्चन जो है इसमें पूछे जाते हैं। राष्ट्रीय आंदोलन, नेशनल मूवमेंट, इसका बहुत ज़्यादा महत्व है। इसका जैसे पिछले ही साल जो है 11 क्वेश्चन पूछे गए थे, लेकिन वहीं पर 2014 में देखेंगे तो 22 क्वेश्चन, 2013 में 14 क्वेश्चन। तो इस तरह से कभी एकदम से ज़्यादा क्वेश्चन भी आ जाते हैं, कभी कम आ जाते हैं। लेकिन ये सेगमेंट जो है एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि आप पूरी हिस्ट्री जिसमें एंशिएंट हिस्ट्री और मिडिवल हिस्ट्री प्लस कल्चर, इसको मिलाकर जो है आपको 12 क्वेश्चन मिलते हैं और अकेले इंडियन नेशनल मूवमेंट से या जिसको हम कह सकते हैं आधुनिक भारतीय इतिहास के अंतर्गत भी जो है उतने ही क्वेश्चन आते हैं। और ये पोर्शन जो है मॉडर्न हिस्ट्री का जो है अपेक्षाकृत पढ़ने में इंटरेस्टिंग है और जो है सरल है, इसको आसानी से तैयार किया जा सकता है, तो इस पे आपका फोकस होना चाहिए। उसके अलावा संविधान एवं राज व्यवस्था की अगर हम बात करें तो ये बहुत ही अच्छा पोर्शन इसलिए माना जाता है क्योंकि इसमें जो है फ्लैट क्वेश्चंस आते हैं, बहुत ज़्यादा टेक्निकलिटीज़ के साथ या बहुत ज़्यादा एनालिसिस करने की आवश्यकता नहीं होती है। सीधे सीधे जो है आप अगर आपको पॉलिटी में इंटरेस्ट है या पॉलिटी आपने पढ़ रखी है तो आप क्वेश्चन के आंसर को आराम से जो है फाइंड आउट कर सकते हैं विकल्प को देख के। तो आप देख सकते हैं पॉलिटी में पिछली बार 18 क्वेश्चन पूछे गए थे, उससे पहले 19, उससे पहले 19, फिर 21, 23, 19। तो हम ये मान सकते हैं ऑन एन एवरेज 17 से 18 क्वेश्चन इंडियन पॉलिटी से पूछे जाते हैं। तो हम बात कर रहे हैं कुल 150 क्वेश्चंस में से जो है क्या-क्या कितना कितना पूछा जाता है। ज्योग्राफी जो सबसे अच्छा और सबसे बड़ा जो है सेगमेंट है हमारे जीएस पोर्शन का, जनरल स्टडीज़ का, आप देख सकते हैं पिछली बार जो है 22 क्वेश्चन आया था, उसके पहले 17, उसके पहले 19, फिर 19, उससे पहले 25। तो ऑन एन एवरेज ज्योग्राफी से आप ये मान सकते हैं कि 20 क्वेश्चन जो है पूछे जाते हैं। यहाँ पर ये सब बताने का जो मूल उद्देश्य है वो ये है कि जब आप रिवीजन करने जा रहे हैं, आप जो है चीज़ों को दोहराने जा रहे हैं, तो आपको ये पता होना चाहिए, आपकी कुछ प्रायोरिटीज़ होनी चाहिए कि हम किन सब्जेक्ट्स को लेकर शुरुआत करें अपने रिवीजन की, किन को ज़्यादा वेटेज दें, किन पर ज़्यादा समय दें। उसके बाद इकोनॉमी की बात करें तो इकोनॉमी में जो है ऑन एन एवरेज 10 से 12 क्वेश्चन पूछे जाते हैं। पिछली बार ये क्वेश्चन जो है 13 आए थे। और इकोनॉमी में जो क्वेश्चंस हैं वो करंट से रिलेटेड अब जो है ज़्यादा पूछे जाने लगे हैं। ऐसा ट्रेंड जो है हो गया है कि करंट सिनेरियो से जुड़े हुए क्वेश्चन पूछे जाते हैं। अब इसको हम आगे भी डिस्कस करेंगे। फिर जनसंख्या, पर्यावरण, नगरीक-, नगरीकरण, ये जो है एक साथ इसको जो है अगर हम देखते हैं तो 16 क्वेश्चन, यानी आप देख सकते हैं पर्यावरण और पारिस्थितिकी साथ में जनसंख्या, ये जो है अपने आप में मिलकर एक बड़ा सेगमेंट बना रहे हैं, जबकि ये चैप्टर या ये टॉपिक जो है काफ़ी छोटा है अगर कंपैरिजन करें हम बाकी जो है जीएस के सब्जेक्ट से। तो पर्यावरण पर जो है हमेशा फोकस बढ़ रहा है, क्योंकि अगर यूपीएससी का पैटर्न जो एडॉप्ट करने की बात कही जा रही है तो यूपीपीएससी भी जो है उसी पैटर्न पर चलने के प्रयास कर रही है। और यहाँ पर अब जो है एनवायरनमेंट और इकोलॉजी का जो वेटेज है वो लगातार बढ़ रहा है, उससे नंबर ऑफ क्वेश्चंस बढ़ रहे हैं। और एक इकोनो इन्वायरमेंट और इकोलॉजी से जो क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं वो करंट सिनेरियो को लेके यानी करंट अफेयर से रिलेट करके ज़्यादा पूछे जा रहे हैं। फिर सबसे बड़ा सबसे महत्वपूर्ण सेगमेंट क्या है हमारा? करंट अफेयर्स। पिछली बार जो है इससे 20 क्वेश्चन पूछे गए थे, उससे पहले 25 क्वेश्चन और उससे पहले 27 क्वेश्चन। तो अगर हम पिछले तीन बार का एवरेज देखें तो ये 20 से ज़्यादा ही है, यानी हम ये एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि 25 से लेके 30 क्वेश्चन तक करंट अफेयर्स के निश्चित रूप से आपको 2020 के प्री में देखने को मिलेंगे। आगे चलते हैं, सामान्य विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी, साइंस एंड टेक्नोलॉजी जिसे हम कहते हैं, इसका भी अच्छा खासा वेटेज है। 20 क्वेश्चन पूछे गए हैं पिछली बार, उससे पहले 24, उससे पहले 21 और उससे पहले 30, फिर 27। तो यहाँ पर हम देख सकते हैं औसत जो है लगभग 20 क्वेश्चंस का है साइंस एंड टेक से। उसके बाद यूपी स्पेशल, यूपी स्पेशल में लगातार जो है गिरावट आ रही है, जिसका पिछली बार जो है देखा था आपने कि नाम मात्र के केवल दो क्वेश्चन जो कि डायरेक्टली बेस्ड भी नहीं थे वो यूपी से पूछे गए थे। उसके बाद मिसलेनियस टॉपिक्स से जो है लगभग 16 क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। तो एक ये ब्रॉड डिवीजन था कि किस तरह से क्वेश्चंस को पूछा जा रहा है। अब हम बात करते हैं अपने अगले सेगमेंट की, यानी जी एस टू की। जी एस टू क्या है? जी एस टू को हम लोग जो है सी सैट भी कहते हैं और इसका भी उतना ही महत्व है आपकी प्री परीक्षा में जितना जो है जी एस वन का है, क्योंकि यहाँ पर मेरिट में भले इसको ना जोड़ा जाता हो, कट ऑफ में इसके मार्क्स को भले ना सम्मिलित किया जाता हो, लेकिन जी एस टू जो है इसको पास करना जो है अनिवार्य है सभी के लिए। और 100 में से 100, 100 क्वेश्चंस में से 33% मार्क्स आपको सिक्योर करने होंगे इसको क्वालिफाई करने के लिए। अगर आप इसको क्वालिफाई नहीं कर पाते हैं तो आपको जो है इसका खामियाजा ये उठाना पड़ेगा कि आपको जो है बाहर कर दिया जाएगा, यानी आपकी प्री की कॉपी जो है प्री में ही आप फेल मान लिए जाएंगे सीधे सीधे, आपने जी एस वन में चाहे कितना भी अच्छा स्कोर किया हो। तो ये इसेंशियल पार्ट है, इसलिए इसको भी आपको साथ लेके चलना है। अगर आप जो है जी एस वन पेपर के लिए छः घंटा सात घंटा दे रहे हैं तो कम से कम एक घंटा तो इसको दीजिए, क्योंकि एक घंटा भी इसके लिए पर्याप्त है अगर आप एक घंटे इसके लिए समय दे रहे हैं। अब इसको हम समझते हैं कि इसमें किस तरह से क्वेश्चन पूछे जाएंगे। तो इसमें नंबर ऑफ क्वेश्चंस कितने होते हैं? सौ क्वेश्चन होते हैं और सामान्य हिंदी और व्याकरण से इसमें बीस क्वेश्चन आते हैं। अब ये सामान्य हिंदी व्याकरण में क्या क्या आता है? पर्यायवाची, विलोम, समानार्थी, अनेक शब्दों के लिए एक शब्द, फिर एक पूरा जो है अपठित गद्यांश होता है उससे चार पांच क्वेश्चन करने होते हैं।
तद्भव, तद्भव और तत्सम, वाक्य एवं वर्तनी शुद्धिकरण, तो इस तरह के मतलब जो सामान्य हिंदी के जो सभी टॉपिक्स हैं कहीं से भी कुछ भी पूछा जा सकता है। इस तरह का बहुत ज़्यादा डिफाइंड नहीं है कि उसमें से यही टॉपिक आएंगे। तो पिछले साल के जो पेपर्स हैं अगर आप उनको देखेंगे प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को, तो आप देखेंगे हिंदी में जो है सभी तरह के क्वेश्चंस जो है मिक्स करके पूछे गए हैं। आगे चलते हैं, जनरल इंग्लिश की बात करते हैं। जनरल इंग्लिश में जो है इसमें भी synonyms, antonyms, active voice, passive voice, उसके अलावा जो है इसमें भी अपठित गद्यांश होता है यानी अनसीन पैसेज होता है, उससे जो है करना होता है। फिर इसमें वोकैबुलरी पर आधारित जो है क्वेश्चंस आते हैं, इसमें भी ऑड वन आउट और एरर करेक्शन वाले सेंटेंस वाले क्वेश्चन आते हैं। तो जो जनरल इंग्लिश में जो है, और इसका लेवल जो आप देखेंगे तो बहुत ज़्यादा हाई नहीं होता, हाई स्कूल लेवल का जो जनरल इंग्लिश होती है उसी तरह की जनरल हिंदी जो होती है, सामान्य हिंदी जो हमारा हमने सबसे ऊपर लिखा है, ये दोनों ही जो है लगभग हाई स्कूल लेवल की होती है। तो इसमें चिंता की कोई बात नहीं है, आप सामान्यतः जो है जो इससे पूछा जाता है आपको पता है। अगर आप बहुत स्पेसिफिकली नहीं भी पढ़ के जाते हैं तब भी आप इसको आसानी से हल कर लेते हैं। लेकिन चूँकि ये एक अनिवार्य विषय है और इसको केवल पासिंग मार्क लाना है, लेकिन अगर इसमें पासिंग मार्क नहीं ला पाए तो हमारा सिलेक्शन भी फंस सकता है, हम प्री में ही रोके जा सकते हैं, इसलिए इसको गंभीरता से लेना होगा। मेरा कहने का यही मतलब है। आगे चलते हैं, सबसे ज़्यादा क्वेश्चन रीजनिंग और मैथ के आते हैं, ये मिला के लगभग 35 क्वेश्चन आते हैं। ये जो ब्रेकअप मैं आपको बता रहा हूँ ये 2019 में जो प्री हुआ था उसके जो है सी साइट के पेपर का ब्रेकअप है। तो रीजनिंग और मैथ मिलाकर 25 क्वेश्चन आते हैं और इसमें से अगर केवल रीजनिंग की बात कर दें तो 25 क्वेश्चन रीजनिंग के और 10 क्वेश्चन मैथ के पूछे गए थे। ये नंबर बढ़ भी सकता है, घट भी सकता है, लेकिन लगभग लगभग 35 क्वेश्चन पूछे जाते हैं। अब इसमें जो है जैसे बारंबारता वाला चैप्टर है उससे क्वेश्चन, पाई चार्ट से क्वेश्चन, ग्राफ वाले क्वेश्चन, उसके अलावा जो है अगर रीजनिंग में चले हम तो जो है रीजनिंग में odd one out, seating arrangement, alphabet, missing number find करना, इस तरह के क्वेश्चंस को पूछा जाता है। और ख़ासकर जो है दो तीन क्वेश्चन तो जो है केवल डायरेक्शन वाले पर होते हैं, डायरेक्शन पर, क्लॉक पर, कैलेंडर पर। तो हम ये कह सकते हैं कि आपको रीजनिंग में भी जो है थोड़ा बहुत प्रैक्टिस करनी होगी जो है, जिससे प्रैक्टिस के साथ जो है आप प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस जितने आए हैं सी साइट में उसको अगर आप सॉल्व कर लें तो आपका जो है ये पोर्शन सही हो जाएगा। अगला जो थोड़ा सा टफ टॉपिक माना जाता है, जिसको हम हिंदी में कहते हैं अंतर्वैयक्तिक क्षमता, संप्रेषण कौशल, निर्णयन एवं समस्या समाधान, इंग्लिश में कहते हैं interpersonal and communication skill, decision making. ये लगभग लगभग इसमें 30 प्रश्न पूछे जाते हैं। अब इसमें पूछा क्या जाता है, जैसे कम्युनिकेशन, जिसको हम हिंदी में क्या कहते हैं, संप्रेषण कहते हैं। तो ये आप किसी भी सीसैट की बुक से अगर पढ़ेंगे तो संप्रेषण क्या होता है, संप्रेषण के प्रकार क्या होते हैं, विभिन्न विद्वानों ने संप्रेषण की क्या परिभाषाएं दी हैं। अब ये जो संप्रेषण के प्रकार हैं उसके उदाहरण पूछे गए थे, पिछली बार पूछा गया था। उसके अलावा निर्णयन पर जो है, यानी अगर आपको एक सिचुएशन दे दी जाती है, एक केस स्टडी आपके सामने रख दिया जाता है, तो उसमें जो है आपको चार ऑप्शन दे दिए जाते हैं कि आप इसमें से क्या करेंगे या क्या उचित होगा, क्या सही होगा। तो ये जो है डिसीजन मेकिंग से रिलेटेड भी क्वेश्चन आते हैं। इसको पढ़ने के लिए आप जो है सीसैट की जो है कोई भी बुक जो है ले लीजिए, उतना पर्याप्त है, उसमें जो है ये चैप्टर मिल जाएगा। खासकर अगर घटना चक्र वगैरह हो तो, तो बहुत अच्छी बात है। उसके अलावा इसी चैनल पर मैंने इस पर पूरा जो है डेढ़ दो घंटे का वीडियो एक बना रखा है। आप जैसे ही इंटरपर्सनल स्किल के डालेंगे सर्च में, वो वीडियो आपको दिख जाएगा, तो आप उसको एक बार देख लेंगे। उसमें मैंने अच्छे से समझाने का प्रयास किया है, क्योंकि ये वाला जो टॉपिक है इंटरपर्सनल स्किल वाला, ये थोड़ा सा समझने वाला टॉपिक भी है, ये मनोविज्ञान जैसा टॉपिक है, इसलिए जो है इसको आपको समझना होगा और समझने के बाद जो है आप इसका आसानी से उत्तर दे पाएंगे। तो ये तो टॉपिक के बारे में हो गया। अब ये बात आती है कि हम सीसैट की तैयारी करना चाहते हैं तो हम क्या करें, क्या बुक्स पढ़नी चाहिए। तो सामान्य हिंदी व्याकरण के लिए आप कोई भी एक जो है, जैसे डॉक्टर पृथ्वीनाथ पांडे, हरदेव बाहरी, वासुनंदन देव, इस तरह की कोई भी एक पुस्तक ले लीजिए जो मानक पुस्तकें हैं, और उनमें जो सामान्य हिंदी के टॉपिक्स जो आपने पिछले साल के जब पेपर्स देखेंगे उसमें देख लीजिएगा क्या-क्या टॉपिक्स पूछे गए हैं, उन सभी टॉपिक्स को पढ़ डालिए। और उससे पहले आपको क्या करना है कि जितने भी प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस हैं उसको सॉल्व कर लीजिए। कई सारी सॉल्व क्वेश्चंस की बुक आती हैं पीसीएस सीसैट के लिए, कोई भी आप जो है बुक ले लीजिए जिस पे आप ट्रस्ट करते हैं, और आप जो है उससे पहले सॉल्व करिए। उसके बाद जो है इंडिविजुअल जो है सामान्य हिंदी व्याकरण पढ़ लीजिए। और इसके लिए बहुत ज़्यादा समय आपको नहीं देना है, इसके लिए आप एक घंटा डिसाइड करिए, क्योंकि अभी आपके पास लगभग लगभग जो है साढ़े तीन महीने से ऊपर का समय है, तो आप एक घंटा अगर देते हैं सीसैट को तो इतना पर्याप्त है।
आप अगर चाहेंगे तो 10 दिन में आप हिंदी को कवर कर लेंगे, उसके बाद जो है आप रीजनिंग और मैथ पे आ जाएंगे तो 20-25 दिन आप उसकी अच्छे से प्रैक्टिस कर लीजिए। फिर जनरल इंग्लिश आप अगर 10 दिन भी एक एक घंटा पढ़ रहे हैं तो आपका जनरल इंग्लिश कवर हो जाएगा। और इंटरपर्सनल स्किल कम्युनिकेशन, इसको भी अगर आप जो है 8-10 दिन दे देंगे एक एक घंटा जो है, तो इसमें भी आपको जो है इतना हो जाएगा कि आप ओवरऑल इसमें 100 में 33% ले आए। लेकिन यहाँ पर यह भी ध्यान रखिएगा कि सेकेंड पेपर यानी सी सैट में भी निगेटिव मार्किंग है, ये कभी मत भूलिएगा। और यहाँ पर आंख बंद करके आप तुक्केबाजी नहीं कर सकते हैं, इसमें भी आपको बहुत ही सावधानी से, बहुत ही अच्छी स्ट्रेटजी से आपको आगे बढ़ना होगा। उसका तरीका यही है कि अगर आप हिंदी अच्छी है आपकी या इंग्लिश अच्छी है तो इनमें से जो है आप चूज़ कर लीजिए। उसके बाद जो है रीजनिंग मैथ में अगर आप 35 क्वेश्चन आते हैं तो मैं ये मान के चलता हूँ कि आप 20 क्वेश्चन आसानी से ऐसे आपको मिल जाएंगे जिसका आप सही हल निकाल लेंगे। और वहीं पर सामान्य हिंदी और जनरल इंग्लिश मिलाकर जो है या 35 क्वेश्चन हो रहे हैं तो 35 में जो है 20 क्वेश्चन आप आसानी से कर पाएंगे। खासकर अपठित गद्यांश वाले 5-5 क्वेश्चन तो वो आपके गलत नहीं होने हैं। अगर आप सामान्य बुद्धि वाले भी विद्यार्थी हैं तो वो आप कर लेंगे, क्योंकि उसका आंसर जो है आपको गद्यांश में ही छुपा मिल जाता है। तो इस तरह से आप ये प्लान कर सकते हैं कि आपको लगभग 40 क्वेश्चन सही करने हैं, वो किस तरह से करेंगे ये आप जो है उसमें देख लेंगे। तो हमने सी साइड पे बात कर ली, सी साइड पे बात करना बहुत ज़रूरी था यहाँ पर। अब हम अपने प-, पहले पेपर पे आते हैं जिसको हम कहते हैं जी एस वन या जनरल स्टडीज़ वन। तो इसमें जो है अगर ब्रॉडली हम देखें तो 8 सब्जेक्ट हैं जो हमने पीछे देखा कि कौन-कौन से सब्जेक्ट हैं। सबसे पहले <clears throat> हम शुरुआत करते हैं करंट अफेयर्स की स्ट्रेटजी से। तो करंट अफेयर्स आपको कब से पढ़ना है, पहला सवाल है। 2020 में आपका एग्जाम होने जा रहा है, अक्टूबर में होने जा रहा है, तो बहुत आपको पीछे जाने की आवश्यकता नहीं है। जनवरी यानी 1 जनवरी 2020 से जो है आपको करंट अफेयर्स पढ़ना चाहिए और ये बिल्कुल सफिशिएंट है। और आपका एग्ज़ाम जो है अक्टूबर में है, तो आपको जो है 15 सितंबर तक का करंट अफेयर्स कम से कम कवर करना चाहिए। सेफ साइड रहते हुए 15 सितंबर तक जो है करंट अफेयर्स, 15 से 20 भी आप कर सकते हैं। चलिए 20 तक का जो है मैं लिख देता हूँ, क्योंकि इससे किसी भी हालत में इससे आगे आने की, आ, जाने की आवश्यकता आपको नहीं पड़ेगी। तो 20 सितंबर तक का अगर आप करंट अफेयर्स यहाँ पर कवर कर लेंगे 1 जनवरी से, उतना आपके लिए पर्याप्त होगा। अब यहाँ पर देखने वाली बात यह है कि जब UPPSC exam paper बनाता है तो आखिरी के 3 से 4 महीने का जो करंट अफेयर्स होता है, यानी अगर हम यहाँ बात करें तो मई, जून जुलाई, अगस्त, इसका वेटेज सबसे ज़्यादा होगा। मई, जून, जुलाई, अगस्त से जो क्वेश्चंस जो है सबसे ज़्यादा होंगे, 50% क्वेश्चन करंट अफेयर्स के यहीं से होंगे। फिर इसके पहले जो हुआ यानी जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल, यहाँ से बाकी जो है बचे हुए 50% क्वेश्चन आएंगे, लेकिन सबसे ज़्यादा जो है मई से लेके आपके एग्ज़ाम होने के पहले तक का जो पीरियड है उससे क्वेश्चन पूछे जाएंगे। तो ज़्यादा फोकस आपको लास्ट के 6 मंथ पे करना है और तैयारी आपको जो है जनवरी से करनी है। अब इसका तरीका क्या है, आपके पास अच्छा खासा समय है करंट अफेयर्स को तैयार करने का। आप अपना एक घंटा जो है डेडिकेट कर दीजिए कि हमको डेली एक घंटा करंट अफेयर्स पढ़ना है। एक घंटा मित्रों पर्याप्त है। अगर हम 15 हफ्ते की बात कर रहे हैं तो 15 हफ्ते अगर आप लगातार एक घंटे करंट अफेयर्स पढ़ रहे हैं तो ऐसा कोई करंट अफेयर्स नहीं है जो आपसे छूटने पाएगा। बस आप सही जगह से पढ़ें, सही आपका सोर्स का चुनाव सही होना चाहिए। सोर्स की अगर हम बात करें तो जैसे कि समसामयिकी महासागर है, घटना चक्र है, क्रॉनिकल है, प्रतियोगिता दर्पण है, जो भी आप पढ़ते आए हैं आपको बदलने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि ऑलमोस्ट 95% करंट अफेयर्स सभी मैगजीन्स का सेम होता है। और एक सोर्स अपना हमेशा मेंटेन रखिए साथ में न्यूज़पेपर, क्योंकि न्यूज़पेपर का जो महत्व है वो कोई भी मैगजीन, कोई भी चैनल या कोई भी जो है स्टडी मटेरियल नहीं कर पाएगा। अगर आप डेली न्यूज़पेपर पढ़ते हैं और जो बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ें आपको लगती हैं, आजकल बहुत सारे ग्राफ निकलते हैं इकोनॉमिक्स से संबंधित, अगर आप दैनिक जागरण में देखते होंगे संपादकीय पेज में बीचों बीच में, तो वहाँ पर कई कभी-कभी कई सारे जो है हर 2-3 दिन पे कोई ना कोई नया डेटा का ग्राफ बन के आता है, तो वो सब ग्राफ भी बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि करंट अफेयर्स जो है इकोनॉमिक्स में जो है बहुत महत्वपूर्ण इस समय हो गया है। इसके अलावा इस चैनल पर डेली करंट अफेयर्स अपलोड किया जाता है, जनवरी से लेके और अभी तक का डेली करंट अफेयर्स लगातार देखते रहिए, रिवाइज करते रहिए। करंट अफेयर्स जो है आपका कम से कम जो हम एक एवरेज मान के चलते हैं कि 25 से 30 क्वेश्चन का वो आपका जो है कंप्लीट हो जाएगा। अब इसके बाद जो है आपकी प्रायोरिटी में अगला क्या होना चाहिए, अगला होना चाहिए geography. World geography, Indian geography दोनों मिलाकर आपको जो है सबसे बड़ा सेगमेंट है। सेकंड अगर लार्जेस्ट सेगमेंट की बात करें हम जो है तो ज्योग्राफी से भी आप जानते हैं ऑन एन एवरेज 20 से 22-25 क्वेश्चन तक पूछे जाते हैं। 20 तो जो है क्वेश्चन लगभग लगभग तय होता है कि 18-20 क्वेश्चन आएगा ही। तो ज्योग्राफी में आपको जो है पुस्तकें आप सभी को पता है, वैसे एनसीईआरटी जो है पढ़ने का अब समय नहीं है, यही जब चार महीने पहले जो है वीडियो बनाया गया था तो आपको सलाह दी गई थी कि एनसीईआरटी पढ़ें, लेकिन अब हम भी जो भी बात करेंगे वो शॉर्ट टर्म स्ट्रेटजी की और केवल रिवीजन पर बात करेंगे। तो आपने जो है जो महेश वर्णवाल की बुक है अगर उससे आपने पढ़ा है, या दृष्टि की बुक है, या जो है आपने अपने नोट्स बनाए हैं, तो आप जो है उन्हीं को रिवाइज करिए। और ज्योग्राफी में एक चीज़ ध्यान रखिएगा, आप UPPCS देने जा रहे हैं इसलिए मैपिंग का बहुत ज़्यादा महत्व है। आप किसी भी देश को, किसी भी जगह का नाम पढ़ें, कोई भी पठार का नाम पढ़ें, कोई भी मरुस्थल का नाम पढ़ें या कोई भी जलसंधि पढ़ें, तो आपको एक बार कम से कम अपने पास मैप खोल के सामने रखना चाहिए और तुरंत जो है उसका प्लेस देख लेना चाहिए। जैसे हम बात करें अगर जो है कि मरमरा सागर, तो हमने ये देख लिया इसके चारों तरफ क्या है, कौन सी कंट्रीज से ये घिरा हुआ है, लैंड लॉक्ड, इसके आसपास क्या-क्या जगहें हैं, कौन से महासागर में है ये, तो उसके बारे में याद ये कोशिश करिए कि जो सारी जानकारी आपको मैप से मिल सके वो आप ज़रूर देखिए। जब हम किसी नदी के बारे में पढ़ें तो उसका उद्गम और मुहाना हम दोनों पढ़ते हैं, साथ में हम मैप में ये भी देख लें कि वो किन किन कंट्रीज से होके गुजर रही है, उसमें बीच बीच में कहाँ पर डैम्स हो रहे हैं, किस देश में या किस राज्य में कौन सी नदी उसमें आके, और यहाँ यहाँ तक कि वो दाएँ से आके मिल रही है कि बाएँ से आके मिल रही है। तो इन सब चीज़ों का अगर आप मैपिंग पर फोकस रखेंगे ज्योग्राफी में विशेषकर, तो आपको जो है बहुत ही फ़ायदा होगा, क्योंकि ज्योग्राफी में जो लोग मैपिंग के सहारे पढ़ते हैं, मैप का लगातार यूज़ करते हैं, वो फैक्ट्स को तो याद रखना रटने की चीज़ होती है, लेकिन एक बार मैप देखने के बाद अगर आपको उससे इतर जो आपने तैयार किया उससे दाएं बाएं भी कोई चीज़ पूछ ली जाती है तो आप मैप्स के माध्यम से सोचकर बता सकते हैं कि इसका सही उत्तर क्या होगा। तो मैपिंग का बहुत महत्व है। पढ़ते समय ज्योग्राफी को मैप का अभ्यास भी करते रहिए। बहुत सारी साइट्स हैं जहाँ से आप जो है ब्लैंक मैप या मार्केट में भी ब्लैंक मैप मिलते हैं वर्ल्ड के और इंडिया के, उनको उन पर भी आप जो है प्रैक्टिस करते रहेंगे तो ज्योग्राफी आपकी बहुत अच्छे से तैयार हो जाएगी। अगले सेगमेंट पे बढ़ते हैं हम जो है science and tech. Science and tech का जो है महत्व इधर बहुत ज़्यादा बढ़ता चला जा रहा है। साइंस एंड टेक्नोलॉजी से बहुत अच्छे क्वेश्चन आ रहे हैं और इस समय आप जो है एक वैश्विक परिदृश्य देख रहे हैं ग्लोबल, कि पूरी दुनिया में जो है कोरोना और कोविड नाइन्टीन की जो है महामारी के कारण बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जो आपसे एग्ज़ाम में जो है साइंस सेगमेंट के भी अंतर्गत भी पूछी जा सकती हैं। तो खासकर जो है बीमारियों के बारे में, बीमारियों का पूरा वर्गीकरण, बैक्टीरिया, वायरस, फंजाई, इनसे होने वाले रोग, उनका उपचार, फिर इनके टीके के बारे में, इनकी खोज किसने की थी, इस तरह के क्वेश्चंस के लिए तैयार रहिएगा। और उसके अलावा न्यूट्रिशन जो चैप्टर है बायोलॉजी का, वो बहुत महत्वपूर्ण हो जाता है साइंस एंड टेक में। कार्बोहाइड्रेट, विटामिन, मिनरल्स, जो भी जो है हमारे फूड के जो है सप्लीमेंट्स हैं, अवयव हैं, उनके बारे में किसकी कमी से क्या रोग होता है, किससे कौन सी क्षमता की वृद्धि होती है, तो ये सब चीज़ें जो है बायोलॉजी के पॉइंट ऑफ व्यू से। बाकी जो है जैसे अभी चर्चा में रहा प्लाज्मा थेरेपी, तो प्लाज्मा थेरेपी क्या है उसके बारे में पढ़ लीजिए। प्लाज्मा के बारे में, ब्लड के बारे में कितना परसेंटेज होता है, उसमें कौन-कौन से जो है केमिकल कंपाउंड होते हैं, उनका क्या रेशियो होता है, ये सब चीज़ें जो है तो करंट से जोड़ के जो है चीज़ों को ध्यान करने। आप कोई भी करंट न्यूज़ पढ़ते हैं या करंट अफेयर्स देखते हैं, अगर उसमें साइंस का कहीं जिक्र है तो उसके बारे में थोड़ा सा क्यूरियस होके जो है आप उसको ढूंढ के ज़रूर पढ़ लें, क्योंकि हो सकता है एग्जामिनर जो है करंट अफेयर्स के टॉपिक्स को जो है साइंस में लाने का प्रयास करे। इसके बाद जहाँ तक टेक्नोलॉजी की बात है तो टेक्नोलॉजी में डिफेंस टेक्नोलॉजी के बारे में बहुत ज़्यादा पूछा जा सकता है। स्पेस टेक्नोलॉजी में जो भी इंडिया का अचीवमेंट है पिछले एक साल का, उसके बारे में आपको जानना चाहिए। साइंस एंड टेक के क्षेत्र में जितनी भी नई योजनाएं लॉन्च की गई हैं उसके बारे में आपको जानकारी होनी चाहिए। तो इस तरह से साइंस एंड टेक को जो है आप करंट से भी जोड़ के पढ़िए और ट्रेडिशनल जो आप पढ़ रहे हैं तो पढ़िए। तो इसके लिए आप लोग बुक्स पूछते हैं, तो बुक्स जो है ल्यूसेंट की जो साइंस है वो सफिशियंट है। उसके अलावा महेश वर्णवाल की आप देख रहे होंगे एक सीरीज आई है एनसीईआरटी सीरीज, उसमें हर चीज़ का जो है एनसीईआरटी बेस्ड जीएस के सारे अलग-अलग सेगमेंट्स जो है बुक्स के फॉर्म में अवेलेबल हैं, वो भी ठीक-ठाक बुक है। दृष्टि पब्लिकेशन की जो क्विक बुक्स हैं उसमें भी आप जनरल साइंस ले सकते हैं। परीक्षा मंथन की साइंस एंड टेक्नोलॉजी बुक अच्छी है। तो ये सब बुक्स हैं जो आप साइंस एंड टेक्नोलॉजी के लिए फॉलो कर सकते हैं। अब जो अगला महत्वपूर्ण हमारा विषय है जिसको हमको तीसरी वरीयता देनी चाहिए, चौथी वरीयता सॉरी देनी चाहिए, वो है मॉडर्न हिस्ट्री। और मॉडर्न हिस्ट्री में भी जो है जो नेशनल मूवमेंट है, यानी भारतीय स्वतंत्रता संग्राम या भारतीय स्वतंत्रता का आंदोलन वाला जो पूरा काल है, उससे क्वेश्चंस जो है बहुत ज़्यादा पूछे जाते हैं। तो मिडवल हिस्ट्री और एंशियंट हिस्ट्री को मिलाकर उतने क्वेश्चन पूछे जाते हैं जितने अकेले जो है नेशनल इंडियन नेशनल मूवमेंट से पूछे जाते हैं। तो इसलिए इंडियन नेशनल मूवमेंट को आप ज़रूर पढ़ें, इसके लिए एनसीईआरटी बेस्ट है। उसके अलावा आप स्पेक्ट्रम भी ले सकते हैं। एस के पांडे जिन लोगों ने पढ़ी हो, अच्छी बुक है वो भी।
आप उसको भी पढ़ सकते हैं। और आपको अगर केवल रिवीजन करना है, शॉर्ट में फैक्ट्स देखने हैं, तो केसीटी की बुक आती है, किरण कंपटीशन टाइम्स की, वो भी आप ले सकते हैं। फैक्ट के रिवीजन के लिए अच्छी बुक है। तो मॉडर्न हिस्ट्री का अपने आप में बहुत रोल है। इसके बाद मॉडर्न हिस्ट्री के बाद अगर हम बात करें तो polity, Indian constitution and polity, इसका 18 से 17-18 क्वेश्चन जो है लगभग हर साल का एक औसत है और बहुत ही इंटरेस्टिंग सब्जेक्ट है जो लोग इंटरेस्ट लेते हैं उनके लिए, क्योंकि इसमें आप जो ये चीज़ एक बार पढ़ लेते हैं वो आप कभी नहीं भूलते हैं। और स्टैटिक पोर्शन है, कोई बहुत ज़्यादा चेंज नहीं होता, कुछ नए अमेंडमेंट्स होते हैं, उनके अलावा जो है एक बार आपने अगर जो है जो चीज़ें पढ़ ली हैं, संवैधानिक विकास पढ़ लिया, मूल अधिकार पढ़ लिया, मूल कर्तव्य पढ़ लिया है, संसद की संरचना पढ़ ली है, लोकसभा राज्यसभा सब कुछ पढ़ लिया है, तो उसमें जो चीज़ें पूछी जाती हैं उनमें बहुत बदलाव नहीं होता, बस पूछने का तरीका जो है हर बार बदलता रहता है। तो 17-18 क्वेश्चन में से आप 15-14 क्वेश्चन बहुत आसानी से तैयार कर सकते हैं अगर आप इसमें इंटरेस्ट रखते हैं, क्योंकि एक स्टैटिक सब्जेक्ट है और बहुत ही अच्छा सब्जेक्ट है। इसके बाद जो अगला महत्वपूर्ण टॉपिक है वो है जनसंख्या, नगरीकरण, पर्यावरण एवं पारिस्थितिकी, जिसका इधर के हाल के पेपरों में जो 2-3 साल से ट्रेंड है उसमें पर्यावरण और पारिस्थितिकी का रोल जो है बहुत महत्वपूर्ण हो गया है। और इसी चैनल पर मैंने पर्यावरण और पारिस्थितिकी को अभी जनवरी और फरवरी में ही लगभग 15-20 वीडियो के माध्यम से जो है जितने भी महत्वपूर्ण टॉपिक हैं यूपी पीसीएस बीईओ के लिए उस सबको मैंने पढ़ाया है। उसको एक बार अगर आप ज़रूर देख लें तो आपके लिए बहुत ही उपयोगी होगा और करंट अफेयर से रिलेट करके इसको पढ़ें। पर्यावरण और पारिस्थितिकी के लिए आप परीक्षा मंथन की बुक ले सकते हैं, वाणी प्रकाशन ले सकते हैं। इसी तरह से राज व्यवस्था के लिए एम लक्ष्मीकांत सबसे स्टैंडर्ड किताब है, लेकिन अगर आप बहुत ज़्यादा रिसर्च करके नहीं पढ़ते हैं या आपको नहीं पढ़ना का मन है तो आप जो है वाणी प्रकाशन की बुक ले लीजिए, या दृष्टि की जो क्विक बुक आती है या दृष्टि की जो जनरल बुक भी आती है कॉन्स्टिट्यूशन और इंडियन पॉलिटी की, वो ले लीजिए, उतना जो है सफिशियंट है। एम लक्ष्मीकांत जो है कुछ लोग को देख के ही पसीना आ जाता है, ऊपर से मुझे भी ऐसा लगता है कि पीसीएस प्री के लेवल से कुछ ज़्यादा ही उसमें मैटर दिया हुआ है, और जब आपके पास समय ना हो तो आप इतनी भारी भरकम किताब को जो है आपको अप्रोच करने की आवश्यकता नहीं है। तो ये जो है कुछ मेजर सब्जेक्ट्स के बारे में हो गया।
लेकिन यहाँ पर ये नहीं है कि जो सब्जेक्ट्स या जो टॉपिक्स मैंने यहाँ पर नाम नहीं लिया है वो नहीं पढ़ना है। यूपी स्पेशल आपको पढ़ना ही पढ़ना है, इस चैनल पूरा पढ़ाया गया है। इकोनॉमिक्स पढ़नी है, स्टैटिक वाली भी, लेकिन बस करंट अफेयर से इसको जोड़ के ज़्यादा पढ़ना है। जितना भी आयात निर्यात का डेटा है, उत्पादन भंडारण का डेटा है, खनिज में जो डेटा है, क्रॉप्स का जो डेटा है, हार्टिकल्चर का डेटा है, सब आपको पढ़ना है। और जुलाई में अगर कोई नया डेटा आता है तो मैं वीडियो को रिवाइज़ करूंगा, नहीं तो पहले से इस पे वीडियो बने हुए हैं, आप देख लीजिए, सब कुछ जो है अभी के हिसाब से अपडेटेड है। तो अब हम बात करते हैं कि ये जो पंद्रह हफ्तों की हमने बात की है, इसमें हमारी स्ट्रेटजी क्या होनी चाहिए, किस तरह से हमको पढ़ना है। तो अगर हम पंद्रह हफ्ते की बात करते हैं और ये मानते हैं कि आप एक फुल टाइम स्टूडेंट हैं, तो हम ये भी अपेक्षा रखते हैं आपसे कि आप आठ घंटे जो है डेली पढ़ते होंगे। लेकिन ये आठ घंटे वो वाला होना चाहिए जिसमें आप मोबाइल ना चेक कर रहे हो, आप वेबसाइट कोई ना खोले बैठे हो, या आपका ध्यान कहीं और भंग करने वाली जगहों पर ना लगा हो। कुल मिलाकर जो है एकाग्रचित पढ़ाई होनी चाहिए। तो सबसे पहली चीज़ ये है कि आप जो है एक सिटिंग में कभी भी दो घंटा डेढ़ घंटे से ज़्यादा बैठने का प्रयास ना करें। वैसे जो प्रैक्टिकल अनुभव है वो ये है कि एक बार में डेढ़ घंटे से ज़्यादा जो है एक सिटिंग में नहीं बैठना चाहिए। डेढ़ डेढ़ घंटे करके या एक एक घंटे करके आप कई सारे स्लॉट्स बना सकते हैं। भले ही आप बीच में दस मिनट का गैप ले लें, पंद्रह मिनट का गैप ले लें, पढ़ें, उठ के चले जाएं, टहल घूम के, पानी पी के, नाश्ता करके फिर वापस आ जाएं, लेकिन लगातार तीन चार घंटे या पाँच घंटे बैठने से जो है जो एकाग्रता होनी चाहिए और जो इनपुट होना चाहिए पढ़ाई का, वो जो है नहीं आ पाता हमारे अंदर जो है। तो डेढ़ डेढ़ घंटा का जो है एक सही तरीका होता है पढ़ने का। दूसरी चीज़, कभी भी एक सब्जेक्ट को एक बार में ना सोचें कि मैंने हिस्ट्री उठाई है तो पूरी हिस्ट्री पहले समाप्त कर लूँगा एक हफ्ते में, अगले हफ्ते मैं ज्योग्राफी लूँगा, उसके बाद मैं अगले हफ्ते पॉलिटी लूँगा। तो ये भी पढ़ाई का तरीका गलत है। हमेशा जो है कम से कम प्रयास कीजिए कि तीन सब्जेक्ट्स को एक साथ लेके आप चलें। तीन सब्जेक्ट्स को लेके चलने से क्या फ़ायदा है कि आपको ऐसा भी लगेगा कि मैं सिलेबस को हर तरफ से कवर कर रहा हूँ, तो जो आपके ऊपर एक प्रेशर बिल्डअप है वो प्रेशर भी रिलीज़ होता रहेगा और आप में एक कॉन्फिडेंस आएगा कि ठीक है मेरे तीन सब्जेक्ट जो है तैयार हो गए हैं, बाकी के तीन अभी और जो है अगले महीने तैयार कर लूँगा। तो ये जो वो है कि अगर आप एक ही सब्जेक्ट को लेके बैठ गए और आप उसमें फंस गए या आपको उसमें ज़्यादा आप समय देने लगे तो आपके बाकी के सब्जेक्ट प्रभावित होंगे, क्योंकि आपको ये भी तय करना है कि आपकी प्रायोरिटी लिस्ट क्या होनी चाहिए। मैंने आपको बताया कि आपको किस प्रायोरिटी में पढ़ना चाहिए, लेकिन ज़रूरी नहीं है आप उसको फॉलो करें। मैंने आपसे बताया कि ज्योग्राफी सबसे ऊपर रखना चाहिए आपको करंट अफेयर्स के बाद में। लेकिन अगर आप ज्योग्राफी के अच्छे विद्यार्थी हैं, ज्योग्राफी आपका ऑप्शनल सब्जेक्ट भी है, यानी आपकी ज्योग्राफी पे इतनी कमांड है कि आपको प्री के लिए चिंता नहीं करनी है, तो आप ज्योग्राफी से क्यों शुरुआत करेंगे? आप ऐसे सब्जेक्ट से शुरुआत करेंगे जो आपको लगता है कि उस पर शुरुआत में आपको ज़्यादा फोकस करने की आवश्यकता है। तो पढ़ाई का सबका तरीका अलग होता है, हमको अपने हिसाब से खुद की स्ट्रेटजी को डेवलप करना पड़ता है। लेकिन ये है कि कुछ बेसिक बातें हैं जो एक अनुभव के आधार पर बताई जा सकती हैं, जो मैं आपको बता रहा हूँ। तो अब इसमें क्या करना है, आपको एक घंटा करंट अफेयर्स डेली पढ़ना है, ठीक है, क्योंकि करंट अफेयर्स आपके बाकी जो सब्जेक्ट की कमियां हैं उनको दबाने का प्रयास करता है। 30 क्वेश्चन में से आप 25 क्वेश्चन, 22 क्वेश्चन, 20 क्वेश्चन तक आसानी से तैयार कर सकते हैं अगर आप जो है एक साल का लगभग 9 महीने का करंट अफेयर्स कवर कर लें। उसके अलावा आपको जो है सी सैट के लिए भी जो है एक घंटा देना चाहिए, और अगर आप सी सैट को लेके कॉन्फिडेंट हैं तो आप जो है इतना समय मत दीजिए, उसको आप जो है एक दो हफ्ते में पढ़ के निपटा दीजिए, दो दो घंटे पढ़ के। अगर आप सी सैट को लेके डरे हुए हैं, सी सैट को लेके आपको अंदर जो है ऐसी फीलिंग है कि आप जो है उसमें अच्छे से तैयार नहीं हैं, तो आपको सी सैट को भी एक घंटा डेली देना चाहिए। अब बात आती है जी एस वन की। तो जी एस वन में जो है करंट अफेयर्स को हमने निकाल दिया क्योंकि इसको हमको एक हफ्ता ए, एक घंटा डेली देना है। बाकी के जो टॉपिक्स हैं उसमें आप अपनी प्रायोरिटी सेट कर लीजिए। मेरा कहना यह है कि तीन तीन सब्जेक्ट को लीजिए। और सबसे पहले आप शुरुआत कैसे करेंगे, सबसे पहले मान लीजिए आपने तीन चीज़ें चुनी, मान लीजिए आपने ज्योग्राफी चुना, साइंस एंड टेक्नोलॉजी चुना और तीसरे नंबर पर मॉडर्न हिस्ट्री को चुन लिया, ठीक है। अब आप इनके जो है घटना चक्र उठाइए या कोई भी जो है सोर्स जिससे आप प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को पढ़ते हैं, उन सबसे पहले इन सब के previous year question, UPPCS pre mains, RO ARO pre mains, इसको जो है जल्दी से आठ दस साल के जो है प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को और उनके जो आंसर्स के साथ साथ जो है डिस्क्रिप्शन को पढ़ते चले जाइए। और इसमें आपको जितना कम समय दें उतना अच्छा है। लेकिन मैं ये मानता हूँ कि अगर आप जो है सारे प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को पढ़ेंगे तो आपको कम से कम एक महीने का समय लग जाएगा। लेकिन फिर वही बात कहूँगा कि अगर आप प्रीवियस ईयर क्वेश्चन भी पढ़ रहे हैं तो तीन चार सब्जेक्ट को एक साथ लेके चलें। मान लीजिए आपने कहा कि मैं छः घंटे जी एस वन को दूंगा तो उसमें से आपको दो दो घंटे जो है तीन सब्जेक्ट को अलग अलग पढ़ना चाहिए। प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस जब आप पढ़ें तो उसमें जो ऑप्शंस हैं, चारों ऑप्शंस के बारे में आप ध्यान दीजिए कि आप चारों ऑप्शंस के बारे में आपको पता होना चाहिए और उन टर्मिनोलॉजी पर ज़रूर फोकस करिए जिनके बारे में आप परिचित नहीं हैं, क्योंकि कुछ ऐसे शब्द होते हैं जिस जो हमको पढ़ने में अटपटे लगते हैं, लेकिन अगर आपने उसको वैसे ही छोड़ दिया और उसके बारे में आपने जानकारी नहीं इकट्ठा की और एग्ज़ाम में आ गया तो आपको जो है वो दिक्कत कर सकता है। तो उन पर भी फोकस करना ज़रूरी है। प्रीवियस ईयर क्वेश्चन आपके एक बार हो गए, उसके बाद फिर आप अपनी फिर से प्रायोरिटी लिस्ट बनाइए सब्जेक्ट वाइज कि अब हमको जो है कौन से ऐसे सब्जेक्ट हैं जिसमें कोई ना कोई प्रॉब्लम हो रही है। तो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन मान लीजिए आपने एक हफ्ते में यानी एक महीने में ख़त्म कर लिया, तो पंद्रह हफ्ते में से चार हफ्ते कम हो गए। अब आपके पास जो है बचे ग्यारह हफ्ते। तो ग्यारह हफ्ते में से जो है आपको क्या करना चाहिए, सब्जेक्ट पे अब आ जाते हैं। मान लीजिए आपने सब्जेक्ट तय कर लिए, तीन सब्जेक्ट लिए दो दो घंटा, और उसमें से जो है जो आपने नोट्स बनाया है या जिन किताबों में आपने मार्किंग की है, आपने जैसे भी पढ़ा है उसका रिवीजन जो है वहाँ पर स्टार्ट कर दीजिए। साथ में ही आपको ये काम करना है कि आपको प्रैक्टिस सेट भी सॉल्व करने हैं। आप जो है DECODE EXAM का जो हमने प्रैक्टिस सेट की बात की वो भी ले सकते हैं, या उसके अलावा आप अगर कोई भी प्रैक्टिस सेट लेते हैं, क्योंकि आखिरी का जो डेढ़ महीना है वो आपको प्रैक्टिस में भी देना ज़रूरी है। आप कितना भी पढ़ लें, लेकिन अगर आप एग्ज़ाम का प्रेशर हैंडल करना और निगेटिव मार्किंग से जूझना या निगेटिव मार्किंग के प्रेशर में एग्ज़ाम देने को आप हैंडल नहीं कर पा रहे हैं, तो आपने चाहे जितना भी पढ़ा हो सब व्यर्थ हो जाएगा, क्योंकि जब आप एग्ज़ाम में जाएंगे तो आपका कॉन्फिडेंस वहाँ पर डगमगा जाएगा। इसलिए टाइम मैनेजमेंट को प्राथमिकता दीजिए। और जो हमारी DECODE EXAM की टेस्ट सीरीज है उसमें हमने इसीलिए जो है PDF भी दे देते हैं, हम साथ में ऑनलाइन प्रैक्टिस भी कराते हैं कि आप टाइम बाउंड मैनर में जो है ये देखिए कि आप कितना सही कर पा रहे हैं, कितना गलत कर पा रहे हैं, आपका जो गलत हो रहा है वो किन टॉपिक्स से हो रहा है। सब्जेक्ट की बात तो छोड़िए, टॉपिक्स पर भी ध्यान दीजिए कि हमारे किन टॉपिक्स से क्वेश्चन गलत ज़्यादा हो रहे हैं, उनको आपको जल्दी जल्दी फिर से पढ़ना होगा, रिवाइज करना होगा। तो प्रैक्टिस सेट का जो है यहाँ पर बहुत महत्व है। और उसके बाद जो है आखिरी के जो तीन हफ्ते आपके बचेंगे उसमें आपको जो है करंट अफेयर्स को जो है पूरी तरह से रिवाइज करना है, और प्रैक्टिस सेट तो आपका जारी ही रहना चाहिए लास्ट तक जो है। साथ में जो मिसलेनियस टॉपिक्स हैं जैसे कि जनसंख्या, नगरीकरण, पर्यावरण, पारिस्थितिकी, उत्तर प्रदेश विशेष, इन सब पर जो है आपको लास्ट में एक बार फिर से फोकस बना लीजिए। तो इस तरह से आप देखेंगे तो आप पंद्रह हफ्ते जो आपके पास हैं उसका आप अगर अच्छे से यूटिलाइजेशन करें तो आप पीसीएस प्री को बीट कर सकते हैं। ये इतना कठिन भी नहीं है। चाहे सीटें कम हो, तेरह गुना लोग ही मेंस देंगे, उसके बाद जो है दो गुना लोग मेंस से प्री दें, सॉरी इंटरव्यू देंगे। लेकिन अगर आप चाहें तो आपको केवल एक सीट चाहिए और आपकी लड़ाई खुद से, आपको किसी दूसरे से कोई कंपटीशन करने की ज़रूरत नहीं है। पूरी एकाग्रता से लग जाइए। ये पंद्रह हफ्ते का जो समय है ये आपको जो है बहुत कुछ दे के जा सकता है, लेकिन आपको दृढ़ निश्चय से और एक सधी हुई रणनीति से पढ़ना होगा और सारे एरियाज पे फोकस करना होगा। किसी एक सब्जेक्ट में किसी एक यूनिडायरेक्शनल अगर आप बढ़ेंगे तो निश्चित रूप से आपको नुकसान होगा। इसलिए समग्रता से पढ़िए, पूरे सिलेबस को कवर करने का प्रयास करिए, रिवीजन पे ज़्यादा से ज़्यादा आप ध्यान दीजिए। रिवीजन मस्ट है, जितना ज़्यादा आप रिवीजन करेंगे उतना ज़्यादा जो है आपका कंटेंट पक्का होगा और कंफ्यूजन वाली जो स्थिति होती है किसी प्रश्न के दो विकल्पों में, तीन विकल्पों में, वो कम से कम होगा, तभी आप जो है निगेटिव मार्किंग से उभर पाएंगे। साथ में अगर आप प्रैक्टिस सेट लेना चाहें तो आप जो है 9506742546 पर हमारे क्रैश कोर्स को ज्वाइन करने के लिए कॉल कर सकते हैं। यहाँ पर मैं आपको एक बात का विश्वास दिला सकता हूँ कि अगर आप हमारा जो है क्रैश कोर्स ये ज्वाइन करते हैं तो निश्चित रूप से ये मैं कह सकता हूँ कि जितने भी क्रैश कोर्स उपलब्ध हैं यूपी में, उसमें इससे बढ़िया क्रैश कोर्स जो है कहीं पर भी नहीं उपलब्ध है। और ये जो बोलने का कॉन्फिडेंस है ये आप लोगों से ही हमें प्राप्त होता है। तो मित्रों, मेरी आप सभी को अग्रिम शुभकामनाएं हैं, लग जाइए और ये जो लक्ष्य है असाध्य नहीं है, इसको आप आसानी से प्राप्त कर सकते हैं। बस डेडिकेशन की और कमिटमेंट की यहाँ पर आपको ज़रूरत है। तो आज के लिए इतना ही, नमस्कार, धन्यवाद।